नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आशीष है। आपको बता दूं कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बेल आइकन बनी होगी जिसको आप दबा लीजिए ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो और वीडियो को आप सबसे पहले देखें। आपको बता दें कि वीडियो आप अंत तक ज़रूर देखें क्योंकि यह वीडियो एग्ज़ाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि मैं आज यहाँ पे पॉलिटी की 20 क्वेश्चन लेके फिर आया हूँ। ये Part-4 है। इससे पहले मैंने Part-3 का वीडियो बनाया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहां से वीडियो को देख सकते हैं। चलिए हम आज का पहला प्रश्न देखेंगे, बहुत ज़्यादा आपका समय नहीं लेंगे, समय बहुत कीमती है। तो चलिए पहला प्रश्न देख लेते हैं। पहला प्रश्न है कि किस वाद ने मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया है। यहाँ ऑप्शन में है केशवानंद भारतीवाद, राजनारायण बनाम इंदिरा गांधीवाद, गोलकनाथवाद, सज्जन कुमारवाद। यहाँ पर आपका राइट आंसर है केशवानंद भारतीवाद। केशवानंद भारतीवाद। देखिए उच्चतम न्यायालय ने सर्वप्रथम 1951 में, ध्यान रखना कि सुप्रीम कोर्ट ने 1951 में संकरी, संकरी प्रसाद बनाम भारत संघवाद, उसके बाद 1965 में, 1951 में संकरी प्रसाद बनाम भारत संघवाद और 1965 में सज्जन सिंह बनाम राजस्थान राज्य के वाद में यह निर्धारित किया था कि संसद संविधान द्वारा मूल अधिकारों में संशोधन कर सकती है। फिर से बता रहा हूँ कि 1951 में सुप्रीम कोर्ट ने संकरी प्रसाद बनाम भारत संघवाद, उसके बाद 1965 में सज्जन सिंह बनाम राजस्थान राज्य के वाद में यह निर्धारित किया था कि संसद संविधान द्वारा मूल अधिकारों में संशोधन कर सकती है। लेकिन 1967 में, यहाँ पर नोट करने वाली बात है, 1967 में ध्यान रखने वाली बात है, 1967 में गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्यवाद में, यहाँ फिर से बता रहा हूँ कि 1967 में गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्यवाद में उच्चतम न्यायालय ने 1951 और 1965 के फैसले को उलट दिया। इसका मतलब ये हुआ कि उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट ने संकरी प्रसाद बना एवं सज्जन कुमार वाद के विपरीत संसद द्वारा मूल अधिकारों में संशोधन पर रोक लगाने का निर्णय दे दिया। यानी कि 1967 से पहले 1951 1965 में यह आदेश दिया था कि यह निर्धारित किया था कि सुप्रीम कोर्ट ने कि संसद मूल अधिकार में संशोधन कर सकती है। लेकिन 1967 में गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्यवाद में उन्होंने कहा कि संसद मूल अधिकार में संशोधन नहीं कर सकती है। लेकिन हमारा आंसर केशवानंद भारतीवाद है, क्योंकि देखिए कि नवीनतम जो निर्णय है वो केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के आधार पर ही है, क्योंकि संसद यानी कि इस केस में केशवानंद भारती बनाम केरल केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि संसद को मूल अधिकारों में संशोधन की शक्ति सीमित प्राप्त है, इसलिए ये उत्तर सही है। आपको बता दें कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 के बाद में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया कि संसद की संविधान संशोधन शक्ति विस्तृत है किंतु असीमित नहीं है और वह मूल अधिकारों का संशोधन तो कर सकती है किंतु वह संविधान के आधारभूत तत्वों को बदल नहीं सकती है। इसलिए यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, केशवानंद भारती वाद। देखिए दूसरा क्वेश्चन तरफ पढ़ेंगे। भारतीय संविधान के चौवालीसवें संविधान संशोधन से मौलिक अधिकारों की श्रेणी में निम्नलिखित में से किस अधिकार को हटा दिया गया है? यहाँ पर ऑप्शन में देखिए, आप ऑप्शन को ध्यान से देखिए। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। तो दोस्तों यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, संपत्ति का अधिकार। इससे पहले आपको बता दें कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, इसका संबंध आर्टिकल 19 से है जो अभी भी है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार, इसका संबंध आर्टिकल 32 से जो अभी भी है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, इसका संबंध आर्टिकल 25 से आर्टिकल 28 तक है जो अभी भी मौलिक अधिकार ही है। लेकिन संपत्ति का अधिकार पहले यानी कि मूल अधिकार में, मूल संविधान में अनुच्छेद 31 के अंतर्गत मौलिक अधिकार था, लेकिन चौवालीसवें चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के माध्यम से, चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के माध्यम से संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार की सूची से हटा दिया गया और वहां से हटाने के बाद इसे अनुच्छेद 300 का के तहत कानूनी अधिकार प्रदान किया गया। आपको बता दें कि जिस समय यह संविधान संशोधन हुआ था उस समय मोरारजी देसाई जनता पार्टी शासन में प्रधानमंत्री थे। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन तीसरा है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत की संविधान के द्वारा प्रदत्त छह मूल अधिकारों में से नहीं है? यहाँ ऑप्शन है समानता का अधिकार, विरोध का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। तो यहाँ आपको पहले बता दें आपका आंसर बी सही हो जाएगा, विरोध का अधिकार छह मूल अधिकारों में से नहीं है। आपको छह मूल अधिकार भी बता देते हैं। देखिए समानता का अधिकार है चौदह से अट्ठारह तक, ध्यान रखना है। पहला है समानता का अधिकार चौदह से अट्ठारह है। अब चौदह से अठारह में क्या है? चौदह में है विधि के समक्ष समता, पंद्रह में है धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध, और सोलह में क्या है? सोलह में है लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता, और सत्रह में है अस्पृश्यता का अंत अर्थात छुआछूत का अंत, और अट्ठारह में है उपाधियों का अंत। यह आपका समानता के अधिकार में आता है। दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार, ये छह मूल अधिकारों में से दूसरे स्थान पर है स्वतंत्रता का अधिकार, जो अनुच्छेद 19 से लेकर 22 तक है। 19 में क्या है कि मूल संविधान में सात तरह की स्वतंत्रता का उल्लेख तो किया गया था, लेकिन अभी भी छह छह है, सिर्फ अब छह है। क्यों छह है? क्योंकि अनुच्छेद, इससे पहले बताया था आपको, पिछले क्वेश्चन बताया था कि अनुच्छेद 31 को, जिसमें संपत्ति का अधिकार था, उसको चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के माध्यम के तहत इसको 300 का के तहत कानूनी अधिकार प्रदान किया गया था। तो अनुच्छेद 19 एफ में भी संपत्ति के अधिकार का प्रावधान था, जिसको चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर अठहत्तर के द्वारा हटा दिया गया। तो इस तरह मूल संविधान में सात तो था, लेकिन वर्तमान में छः हैं, छः प्रकार की छह प्रकार की स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया। बीस में क्या है, बीस अनुच्छेद बीस में अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण है, और इक्कीस में है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। बाईस में है कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध में संरक्षण, ये उन, ये आर्टिकल उन्नीस से बाईस है। और तीसरा आप देखिए कि शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस और चौबीस आर्टिकल में है। तेईस में है मानव के दुर्व्यापार और बलात्श्रम का प्रतिषेध, चौबीस में है बालकों के नियोजन का प्रतिषेध। अब आगे पांचवा है आपका, सॉरी चौथा है धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, ये अधिकार पच्चीस से अट्ठाईस संबंधित है। पच्चीस में है क्या, अंतःकरण की और धर्म के अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता है। छब्बीस में क्या है कि छब्बीस में धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता है। जैसे मान लो कोई व्यक्ति है अपने धर्म के लिए संस्थाओं की स्थापना या पोषण करने या विधि सम्मत संपत्ति अर्जन करता है, स्वामित्व या प्रशासन का उसके पास अधिकार है। आर्टिकल सत्ताईस में क्या है कि राज्य किसी भी व्यक्ति को ऐसे कर देने के लिए बाध्य नहीं कर सकता है जिसकी आय किसी विशेष धर्म अथवा धार्मिक संप्रदाय की उन्नति या पोषण में व्यय करने के लिए विशेष रूप से निश्चित की गई है। अट्ठाईस में राज्य विधि से पूर्णता पोषित किसी शिक्षा संस्थान में कोई धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। यह आपका चौथा था। और पांचवा है आपका अनुच्छेद उनतीस से तीस तक संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार। उनतीस में क्या है कि अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, और अनुच्छेद तीस में क्या है कि शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार। और छठा आपका है, छह मूल अधिकारों में से छठा है संवैधानिक उपचार का अधिकार या संवैधानिक उपचारों का उपबंध, ये अनुच्छेद बत्तीस से संबंधित है। तो इसमें आपका छह मूल अधिकारों में से नहीं होगा, वो विरोध का अधिकार है, कहीं भी विरोध का अधिकार नहीं बताया गया है, इसलिए बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौथा है, भारत में रहने वाला ब्रिटिश नागरिक दावा नहीं कर सकता। ध्यान से क्वेश्चन पढ़िएगा, ध्यान से क्वेश्चन सुनिएगा। भारत में रहने वाला ब्रिटिश नागरिक दावा नहीं कर सकता है। ऑप्शन है व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता का अधिकार, विधि के समझ क्षमता के अधिकार, जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सुरक्षा के अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। तो लेकिन आपको हम बता दें यहाँ आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता का अधिकार दावा नहीं कर सकता कोई भी ब्रिटिश नागरिक, ब्रिटिश नागरिक या कोई भी विदेशी नागरिक। तो भारत में रहने वाला ब्रिटिश नागरिक व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता का अधिकार का दावा नहीं कर सकता है। आपको बता दें यह उन्नीस एक छः में है, क्योंकि यह अधिकार केवल भारत के नागरिकों को प्राप्त है। अनुच्छेद 19 वाक स्वतंत्र आदि विषयक कुछ अधिकारों का संरक्षण का अधिकार केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त है। बाकी ये तीनों भारतीय नागरिक तथा जो भारतीय नागरिक नहीं है उनको भी प्राप्त है। तो इसलिए ये ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा कि कोई भी ब्रिटिश नागरिक यह दावा नहीं कर सकता है कि व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता उसके पास अधिकार है। अगला क्वेश्चन देखिए, पांचवा है, निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है? फिर से वही क्वेश्चन आया है, लेकिन क्वेश्चन की प्रकृति थोड़ी बदल गई है। विधि के समक्ष समानता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार। आपको मैंने पहले भी क्वेश्चन बताया था जिसमें व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता का अधिकार था, ये भी आर्टिकल 19 से संबंधित था। तो यहाँ भी आर्टिकल 19 से कौन सा अधिकार संबंधित है? वो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार है। इसका मतलब इसे, इस अधिकार को विदेशियों को, विदेशी नागरिकों को नहीं प्राप्त है। बाकी यानी कि विधि के समक्ष समानता, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, ये भारतीय के साथ साथ जो विदेशी नागरिक हैं उनको भी प्रदान किया गया है। तो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार केवल और केवल भारतीय नागरिकता को प्राप्त है। आपको बता दें इसमें आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इससे पहले आपको हम बता देते हैं कि भारत में कुछ ऐसे मूल अधिकार हैं जो नागरिकों और विदेशी दोनों को समान रूप से उपलब्ध हैं। मैं आपको बता देता हूँ, विधि के समक्ष समता, यानी कि जैसे ये विधि के समक्ष समानता अनुच्छेद 14 दोनों को मिला है। तो अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, ये अनुच्छेद 20 है, ये भी दोनों को मिला है, यानी कि भारत और भारतीय नागरिक और विदेशी नागरिक दोनों को। अनुच्छेद 21 भी मिला है जिसमें है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। अनुच्छेद 21 का में भी है, इसे 21 ए बोलते हैं, इसमें राइट टू एजुकेशन शिक्षा का अधिकार है। अनुच्छेद 23 से लेकर 24 तक भी प्रदान किया गया है जिसमें शोषण के विरुद्ध अधिकार है और धर्म की स्वतंत्रता 25 से 28 है, छब्बीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, ये सभी भारत और विदेशी नागरिक तो दोनों को प्राप्त है।
अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर छठवां है, निम्नलिखित निम्न में से कौन सा एक अधिकार राष्ट्रीय आपातकाल तक में भी समाप्त या सीमित नहीं हो, नहीं किया जा सकता है? इसमें ए ऑप्शन में है देश के किसी भाग में निवास तथा बसने की स्वतंत्रता का अधिकार, बी है व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा जीवन का अधिकार, सी है भारत के संपूर्ण क्षेत्र में आबाद भ्रमण स्वतंत्रता का अधिकार और डी है वृत्ति या उपजीविका की स्वतंत्रता का अधिकार। तो इसमें आपको मैं बता दूं बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, व्यक्तिगत स्वतंत्रता और जीवन का अधिकार। ये क्वेश्चन में राष्ट्रीय आपातकाल तक में भी समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता है, वो बी है व्यक्तिगत स्वतंत्रता और जीवन का अधिकार। देखिए चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के बाद अनुच्छेद 21 में प्रदत्त प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार या जीवन का अधिकार राष्ट्रीय आपातकाल की स्थिति में भी सीमित या समाप्त नहीं किया जा सकता है। ध्यान रखना कि यदि राष्ट्रीय आपातकाल युद्ध या बाह्य आक्रमण के आधार पर घोषित हुआ हो हुआ है तो सभी मूल अधिकार स्थगित किए जा सकते हैं, परंतु अनुच्छेद 21 के तहत जीवन का अधिकार और अनुच्छेद 20 के तहत अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण को स्थगित नहीं किया जा सकता। इस, इसका मतलब अनुच्छेद 20 और 21 को स्थगित नहीं किया जा सकता। दूसरी ओर यदि सशस्त्र विद्रोह के कारण आपातकाल घोषित हुआ है, ध्यान रखना, यदि सशस्त्र विद्रोह के कारण आपातकाल घोषित हुआ है तो अनुच्छेद 21 एवं 20 के साथ अनुच्छेद 19 जिसमें वाक स्वतंत्र विषयक कुछ अधिकारों का संरक्षण भी है वो भी जीवित रहता है। तो अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन अनुच्छेद 19 द्वारा दिए गए मूल अधिकारों के निलंबन से संबंधित है, जबकि अनुच्छेद तीन सौ उनसठ अन्य मूल अधिकारों के निलंबन यानी कि अनुच्छेद 20 21 द्वारा प्रदत्त अधिकारों को छोड़कर से संबंधित है। तो किसी भी कीमत पर अनुच्छेद 20 और 21 स्थगित नहीं किया जा सकता है। और यदि सशस्त्र विद्रोह की वजह से राष्ट्रीय आपातकाल लागू हुआ है तो उसमें अनुच्छेद 19 भी जुड़ जाएगा। इसका मतलब कह सकते हैं कि अनुच्छेद 19, 20, 21 स्थगित नहीं किया जा सकता है, वो सशस्त्र विद्रोह के यानी कि सशस्त्र अगर राष्ट्रीय आपातकाल लागू होता है तो। और अगर राष्ट्रीय आपातकाल युद्ध या बाह्य आक्रमण के आधार पर घोषित होता है तो सिर्फ दो, दो आर्टिकल, दो अनुच्छेद स्थगित नहीं होंगे, वो 20 और 21 होंगे। ये ध्यान रखने वाली बात है। अगला क्वेश्चन देखिए, सातवां है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है?
तो आपके ऑप्शन है अधिकार नागरिकों के विरुद्ध राज्य के दावे हैं, बी है अधिकार वे विशेषाधिकार हैं जो किसी राज्य के संविधान में समाविष्ट हैं, सी है रा-, अधिकार राज्य के विरुद्ध नागरिकों के दावे हैं, और डी है अधिकार अधिकांश लोगों के विरुद्ध कुछ नागरिकों के विशेषाधिकार हैं। तो आपको बता दें कि यह यूपीपीसीएस 2017 का क्वेश्चन है, 2017 का क्वेश्चन है, जिसमें आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, अधिकार राज्य के विरुद्ध नागरिकों के दावे हैं। देखिए अधिकार मानव व्यक्ति के समग्र विकास की अनिवार्य अपेक्षाएं हैं। अधिकार जो होता है वो किसी मानव व्यक्तित्व के विकास की क्या होता है, अनिवार्य अपेक्षाएं होती है। इनके अभाव में अगर ये कमी हो जाए, इनके अभाव में मानव का बौद्धिक, नैतिक, आध्यात्मिक तथा लौकिक उत्थान बाधित हो जाएगा एवं मानव जीवन पशुवत हो जाएगा। अधिकार राज्य शक्ति पर सीमाएं हैं, यह राज्य कार्रवाई स्टेट एक्शन के विरुद्ध प्रत्याभूत यानी कि गारंटी है। तो अतः अधिकार राज्य के विरुद्ध नागरिकों के दावे हैं। अगला देखिए आठवां, भारत के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा अधिकारों और कर्तव्यों के बीच सही संबंध है? अधिकारों और कर्तव्यों के बीच सही संबंध है, तो यहाँ ए ऑप्शन में अधिकार के साथ सहसंबंधित है, सॉरी अधिकार कर्तव्यों के साथ सहसंबंधित, यहाँ मिसप्रिंट हो गया है, यहाँ अधिकार कर्तव्यों के साथ सहसंबंधित हैं। बी है अधिकार व्यक्तिगत है अतः समाज और कर्तव्यों से स्वतंत्र है। सी है नागरिकों के व्यक्तित्व के विकास के लिए अधिकार न कि कर्तव्य महत्वपूर्ण है। डी है राज्य के स्थायित्व के लिए कर्तव्य न कि अधिकार महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, अधिकार कर्तव्यों के साथ सहसंबंधित है। यहाँ ध्यान रखने वाली बात है, यहाँ कर्तव्य मिसप्रिंट हो गया, कर्तव्य नहीं टाइप हुआ है, यहाँ पर ध्यान रखना है कि कर्तव्यों या कर्तव्य लिखा हुआ है। तो भारत के संदर्भ में अधिकार और कर्तव्य एक ही वस्तु के दो चरण हैं, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। मानव व्यक्तित्व के विकास के लिए अधिकार महत्वपूर्ण होता है। ये किसी व्यक्ति को स्वतंत्र कार्य करने हेतु पर्याप्त क्षेत्र उपलब्ध कराते हैं और इस तरह आत्म विकास का आधार का निर्माण करते हैं। यद्यपि लोकतांत्रिक व्यवस्था में अधिकारों की विशेष महत्व है, लेकिन कर्तव्यों की अनुपस्थिति में ये अर्थहीन हो जाते हैं। इसका मतलब है कि अगर कर्तव्य रहेगा ही नहीं तो फिर अर्थहीन हो जाएगा। एक व्यक्ति के पास अधिकार तो है तो उसे अच्छे कार्यों में अपना योगदान देना चाहिए। व्यक्ति को असामाजिक कार्यों को करने का अधिकार नहीं है। व्यक्ति के अधिकार समाज पर उसके दावे को प्रदर्शित करते हैं, जबकि कर्तव्यों से व्यक्ति पर समाज के दावे का संकेत मिलता है। अतः भारत के संदर्भ में अधिकार कर्तव्यों के साथ सहसंबंधित हैं, इसलिए ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा।
नौ क्वेश्चन देखिए, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों को भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य है। ए ऑप्शन है राजनीतिक प्रजातंत्र को स्थापित करना, बी ऑप्शन में है सामाजिक प्रजातंत्र को स्थापित करना, सी है गांधीवादी प्रजातंत्र को स्थापित करना, डी है सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र स्थापित करना। यहाँ पर आपको बता दें, यहाँ आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। देखिए राज्य की नीति निदेशक तत्व वो भारतीय संविधान के भाग फोर में है, भाग चार में है या छत्तीस यानी कि अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक है। तो राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों को भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य जो है वो सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना है। यह उद्देश्य एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना में सहायक है। तो राज्य के नीति निदेशकता तो आयरलैंड के संविधान से प्रेरित है, लेकिन संविधान निर्माता एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना की प्रावधान करना चाहते थे, इसलिए सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र की स्थापित करता है। यानी कि राज्य के नीति निदेशक तत्व का मुख्य उद्देश्य एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर दसवां है, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य के नीति निदेशक तत्वों का उद्देश्य नहीं है? यहाँ पर देखिए ए ऑप्शन एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, सामाजिक आर्थिक कल्याण सुनिश्चित करना, अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा की अभिवृद्धि करना, और डी है एक धार्मिक राज्य की स्थापना करना। यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, एक धार्मिक राज्य की स्थापना करना नीति निदेशक तत्व का उद्देश्य नहीं है। देखिए राज्य के नीति निदेशक तत्व को संविधान के भाग चार अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में शामिल किया गया। इसका उद्देश्य कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, सामाजिक आर्थिक कल्याण सुनिश्चित करना, अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं शांति एवं सुरक्षा की अभिवृद्धि करना, लेकिन एक धार्मिक राज्य की स्थापना करना इसका उद्देश्य नहीं है, इसलिए डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के संविधान के संदर्भ में राज्य की नीति के निदेशक तत्व। एक कथन दिया गया है विधायिका के कृत्यों पर निर्बंधन करते हैं। दूसरा कथन है कार्यपालिका के कृत्यों पर निर्बंधन करते हैं। यहाँ पर उपर्युक्त कथनों में से कौन से या सा सही है या हैं? तो ऑप्शन में है केवल एक, केवल दो, एक और दो, ना तो एक ना तो दो। तो आपको बता दें इसमें डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, ना तो एक ना तो दो। देखिए राज्य के नीति निदेशक तत्व विधायिका, कार्यपालिका और संवैधानिक मामलों की मामलों में राज्य के लिए सिफारिशें हैं।
निर्बंधन नहीं करते, सिर्फ सिफारिशें हैं। देखिए एमसी सीतलवाड़ के अनुसार निदेशक तत्व कोई विधिक अधिकार या कानूनी उपचार नहीं बताते। ये सभी राज्य क्रियाओं की विधायिका या कार्यपालिका के लिए प्रभुत्व पृष्ठभूमि का निर्माण करते हैं। अतः राज्य के नीति निदेशक तत्व ना तो विधायिका के कृत्यों पर निर्बंधन है, ना ही कार्यपालिका के कृत्यों पर निर्बंधन है। इसलिए डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ना तो एक ना तो दो। अगला क्वेश्चन देखिए, बारहवां क्वेश्चन, भारत सॉरी राज्य के नीति निदेशक तत्व सहज अध्ययन के लिए निम्न में से कौन से भागों में विभाजित किए जा सकते हैं? समाजवादी, उदारवादी, बौद्धिक, उदार बौद्धिकतावादी, गांधीवादी, उपरोक्त सभी। इसमें डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। देखिए भारतीय संविधान के अंतर्गत राज्य के नीति निदेशक तत्वों का उल्लेख संविधान के, भारतीय संविधान के भाग चार के अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक या छत्तीस इक्यावन के तहत किया गया है। इसे आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। राज्य के राज्य के नीति निदेशक तत्वों को सहज अध्ययन के लिए समाजवादी, उदार बौद्धिकतावादी, गांधीवादी, मानवाधिकार, सामाजिक एवं आर्थिक कल्याण आदि भागों में विभाजित किया जा सकता है। राज्य के नीति निदेशक तत्व की प्रवृत्ति सकारात्मक है और यह गैर न्यायोचित है। अगला देखिए तेरहवां क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का विचार लिया गया है। आयरलैंड के संविधान से, कनाडा के संविधान से, दक्षिण अफ्रीका के संविधान से, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, आयरलैंड के संविधान से। देखिए आयरलैंड के संविधान से नीति निर्देशक सिद्धांत यानी कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत लिया गया है। राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल की व्यवस्था भी ली गई है। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में साहित्य, कला, विज्ञान व समाज सेवा इत्यादि के क्षेत्र में ख्याति प्राप्त व्यक्तियों का मनोनयन भी लिया गया है, जिसमें बारह सदस्यों का निर्वाच मनो मनोनीत किया जाता है। ये भी आयरलैंड के संविधान से लिया गया था। कनाडा के संविधान से क्या लिया गया था? देखिए कनाडा के संविधान से संघात्मक विशेषताएं, अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास, राज्यपाल की नियुक्त विषयक प्रक्रिया, संघ एवं राज्य के बीच शक्ति विभाजन, ये सब कनाडा संविधान से लिया गया था। दक्षिण अफ्रीका के संविधान से क्या लिया गया था? दक्षिण अफ्रीका के संविधान से संविधान संशोधन की प्रक्रिया का प्रावधान लिया गया है। और ऑस्ट्रेलिया के संविधान से क्या लिया गया? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से प्रस्तावना की भाषा, समवर्ती सूची का प्रावधान, केंद्र एवं राज्य के बीच संबंध तथा शक्तियों का विभाजन, संसदीय विशेषाधिकार। ठीक, देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौदहवां है, निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन एक राज्य सरकार को ग्राम पंचायतों को गठन करने के लिए निर्देशित करता है? यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया, यहाँ गठन होगा।
या संगठित गठन करने के लिए निर्देशित करता है। अनुच्छेद 32, अनुच्छेद 40, अनुच्छेद 48, अनुच्छेद 51। तो यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, अनुच्छेद 40। तो अनुच्छेद 40 क्या है कि भारतीय संविधान में अनुच्छेद 40 सरकार को ग्राम पंचायतों को संगठित करने के लिए निर्देशित करता है। इसके अनुसार राज्य ग्राम पंचायतों का संगठन करने के लिए कदम उठाएगा और उनको ऐसी शक्तियां और प्राधिकार प्रदान करेगा जो उन्हें स्वायत्त शासन की इकाइयों के रूप में कार्य करने योग्य बनाने के लिए आवश्यक हो। ध्यान रखना है, यहाँ अनुच्छेद 32 का संबंध संवैधानिक उपचारों का उपबंध से है और अनुच्छेद 48 का संबंध कृषि एवं पशुपालन का संगठन से है, जबकि अनुच्छेद 51 का संबंध अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि से है। अगला क्वेश्चन देखिए, पंद्रहवां है, भारत के संविधान ने भारत के संविधान में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि का कहाँ उल्लेख है? तो यहाँ पर आपके ऑप्शन है संविधान की उद्देशिका में, राज्य की नीति निदेशक तत्वों में, मूल कर्तव्यों में, नवीं अनुसूची में। तो आपको बता दें यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, राज्य के नीति निदेशक तत्वों में। देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन में या अनुच्छेद इक्यावन के तहत राज्य के नीति निदेशक तत्वों में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि का उल्लेख है। इसके अनुसार अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि का, राष्ट्रों के बीच न्यायसंगत और सम्मानपूर्ण संबंधों को बनाए रखने का, संगठित लोगों को एक दूसरे से व्यवहारों में अंतर्राष्ट्रीय विधि और संधि बाध्यताओं के प्रति आदर बढ़ाने का और अंतर्राष्ट्रीय विवादों की मध्यस्थता द्वारा निपटारे के लिए प्रोत्साहन देने का प्रयास करेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सोलहवां है, भारत संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत राज्य की नीति के निदेशक तत्वों में जोड़ा गया था? यहाँ पर ये ऑप्शन है पुरुष और स्त्री दोनों के लिए समान कार्य का समान वेतन, उद्योग के प्रबंधन में कामगारों की सहभागिता, काम, शिक्षा और सार्वजनिक सहायता पाने का अधिकार, डी है श्रमिकों के लिए निर्वाह योग्य वेतन एवं काम की मानवीय दशाएं सुरक्षित करना। आपको बता दें कि ए यानी कि पुरुष स्त्री और दोनों की समान, दोनों के लिए समान कार्य का समान वेतन, सी काम, शिक्षा और सार्वजनिक पाने, सार्वजनिक सहायता पाने का अधिकार, डी श्रमिकों के लिए निर्वाह योग्य वेतन एवं काम की मानवीय दशाएं सुरक्षित करना, ये सभी मूल अधिकार में ही थे, सॉरी मूल संविधान में ही थे। जबकि इस उद्योगों के प्रबंधन में कामगारों की सहायता ये बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के माध्यम से संविधान में जोड़ा गया था। तो इसका संबंध अनुच्छेद तिरालीस का से है और पुरुष एवं स्त्री दोनों के लिए समान कार्य का समान वेतन, ये अनुच्छेद उनतालीस से संबंधित है। काम, शिक्षा और सार्वजनिक सहायता पाने का अधिकार, ये अनुच्छेद इकतालीस के अंतर्गत संबंधित है। श्रमिकों के लिए निर्वाह योग्य वेतन एवं काम की मानवीय दशाएं सुरक्षित करना, ये अनुच्छेद तिरालीस से संबंधित है। आपको बता दें कि बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के माध्यम से नीति निर्देशक तत्वों में जो भी आर्टिकल जोड़े गए हैं वो है अनुच्छेद उनतालीस चा, जिसमें शोषण से बच्चों एवं वयस्कों की सुरक्षा करने का प्रावधान किया गया है। दूसरा है उन अनुच्छेद उनतालीस का समान न्याय तथा निःशुल्क कानूनी सहायता, और तीसरा है तिरालीस का, जिसमें उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी, और आगे है अड़तालीस का, जिसमें कहा गया है पर्यावरण का संरक्षण तथा संवर्धन और वन तथा वन्य जीवों की रक्षा। ये सभी बाद में संविधान संशोधन करके जोड़े गए थे। आपको फिर बता दें, उनतालीस चा, उनतालीस का, तिरालीस का, अड़तालीस का, ये सभी संविधान में बाद में जोड़े गए, जबकि ए सी डी ये सभी मूल संविधान में थे। इसलिए बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, जिसमें क्वेश्चन कहा गया है कि बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत राज्य की नीति निर्देशक तत्वों में जोड़ा गया, वो बी ऑप्शन सही हो जाएगा, उद्योगों के प्रबंधन में कामगारों की सहभागिता, जिसका संबंध अनुच्छेद तिरालीस का से है। अगला क्वेश्चन देखिए सत्रहवां है, भारतीय संविधान में प्रतिस्थापित राज्य की नीति के निदेशक तत्व के अंतर्गत निम्नलिखित प्रावधानों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, भारतीय नागरिकों के लिए समान नागरिक सिविल संहिता संहिता सुरक्षित करना। दूसरा है ग्राम पंचायतों को संगठित करना। तीसरा है ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहित करना। चौथा है सभी कर्मकारों के लिए यथोचित अवकाश तथा सांस्कृतिक अवसर सुरक्षित करना। उपर्युक्त में से कौन से गांधीवादी सिद्धांत हैं जो राज्य की नीति निदेशक तत्वों में प्रतिबिंबित होते हैं? ऑप्शन में है एक, दो और चार, दो और तीन, एक, तीन और चार, एक, दो, तीन, चार। ये आपको बता दें यहाँ आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, दो और तीन। यहाँ पर ग्राम पंचायतों को संगठित करना और ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहित करना, ये गांधीवादी सिद्धांत से प्रेरित है। गांधीवादी सिद्धांत पर आधारित कई प्रावधान हैं नीति निर्देशक तत्वों में, जो जैसे कि ग्राम पंचायतों यानी कि अनुच्छेद 40 के तहत है ग्राम पंचायतों का संगठन, ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योगों को व्यक्तिगत या सहकारी आधार पर बढ़ाने का प्रयास, ये अनुच्छेद तिरालीस से संबंधित है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा अन्य दुर्बल वर्गों की शिक्षा और अर्थ संबंधी हितों की अभिवृद्धि, जिसका संबंध अनुच्छेद छियालीस में है, ये भी गांधीवादी सिद्धांत से संबंधित है। स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक नशीली दवाओं, मादक पेयों के औषधीय प्रयोजनों से भिन्न उपयोग का प्रतिषेध, ये भी ये भी गांधीवादी सिद्धांत है जिसका संबंध अनुच्छेद सैंतालीस से। गाय और बछड़ा तथा अन्य दुधारू पशुओं के वध पर रोक और उनकी नस्लों में सुधार का प्रयास, ये अनुच्छेद 48 से संबंधित है, ये भी गांधीवादी विचार से संबंधित है। तो इसलिए आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, दो और तीन। तो दो और तीन गांधीवादी सिद्धांत से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए अठारहवां है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा ऐसे भारतीय नागरिकों के नागरिक के मूल कर्तव्यों के विषय में सही है या है? पहला कथन है, इन कर्तव्यों को प्रवर्तित करने के लिए एक विधायी प्रक्रिया दी गई है। दूसरा है, ये विधिक कर्तव्यों के साथ परस्पर संबंधित हैं। तो नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना है। यहाँ पर केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। यहाँ पर आपको बता दें कि डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, ना तो एक होगा ना ही दो। देखिए भारतीय संविधान के भाग चार में, सॉरी भाग चार का में, भाग चार का के अंतर्गत अनुच्छेद इक्यावन का के अंतर्गत मूल कर्तव्यों का प्रावधान है। तो भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य स्वर्ण सिंह समिति के आधार पर बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा जोड़ा गया था। नागरिक इन कर्तव्यों का पालन करने के लिए नैतिक रूप से बाध्य है। हालाँकि इन कर्तव्यों को प्रवर्तित करने के लिए कोई भी विधायी प्रक्रिया नहीं है। नीति निदेशक सिद्धांतों की तरह ये भी न्यायोचित नहीं है, अर्थात इनके उल्लंघन या अनुपालन न होने पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हो सकती है। इसलिए कथन एक गलत है और कथन दो भी गलत है यहाँ पर, इसलिए डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है, ना तो एक सही होगा ना तो दो सही होगा। अगला देखिए क्वेश्चन उन्नीसवां है, मूल कर्तव्यों का उल्लेख संविधान में कब किया गया था? संविधान निर्माण के समय, 26 जनवरी 1950 को, बयालीसवें संविधान संशोधन या चौवालीसवें संविधान संशोधन में। आपको बता दें यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, बयालीसवें संविधान संशोधन। देखिए बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के उन्नीस सौ छिहत्तर के आधार पर 1976 में मूल कर्तव्य को भारतीय संविधान में जोड़ा गया था। तो स्वर्ण सिंह समिति एक समिति बनी थी, स्वर्ण सिंह समिति के आधार पर मूल कर्तव्य को जोड़ा ही गया था। तो भारतीय संविधान के भाग चार में, कहाँ पे, भाग चार का में अनुच्छेद इक्यावन का के तहत मूल कर्तव्य को शामिल किया गया था, जिसमें दस मौलिक या मूल कर्तव्य की व्यवस्था की गई थी। लेकिन छियासवें संविधान संशोधन 2002 के तहत, कब, छियासवें कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 2002 के तहत एक मौलिक कर्तव्य बढ़ा दिया गया, जिससे वर्तमान में अब इसकी संख्या 11 हो गई है। तो इसलिए मूल कर्तव्यों का उल्लेख संविधान में बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के माध्यम से जोड़ा गया था, जिसकी समिति स्वर्ण सिंह समिति आधार बनी थी।
अगला लास्ट, आज का लास्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन एक गलत है? मूल कर्तव्य मौलिक अधिकारों का हिस्सा है, बी मूल मूल कर्तव्य मौलिक अधिकार का भाग नहीं है, सी भारतीय संविधान के भाग चार का में मौलिक कर्तव्य गिनाए गए हैं, डी अनुच्छेद इक्यावन ए भारतीय ना, प्रत्येक भारतीय नागरिक के नागरिक के मौलिक कर्तव्यों की व्याख्या करता है। यहाँ ध्यान रखना कि निम्न निम्नांकित में से कौन एक गलत है। यहाँ पर ए ऑप्शन गलत है क्योंकि मूल कर्तव्य मौलिक अधिकार का हिस्सा नहीं है। देखिए बयालीसवें संविधान संशोधन बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा भारतीय संविधान में एक नया भाग भाग चार का जोड़ा गया, जिसका संबंध अनुच्छेद इक्यावन ए से है, जिसमें मूल कर्तव्यों को समायोजित किया गया था। ये मौलिक अधिकार समायोजित किया गया था, लेकिन जो मौलिक अधिकार है वो भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस है, इसलिए मूल कर्तव्य मौलिक अधिकार का हिस्सा नहीं है। दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं बीस क्वेश्चन के साथ। कल रहेगा आपका राष्ट्रपति से संबंधित टॉपिक पर। कल फिर मिलते हैं बीस क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।